बट आपको एक एक चीज़ें इन डिटेल में समझाऊंगा RC किस तरह से आपको चेक करना है, क्या ही RC में ऐसा है कि चिप लग के आती है, उसका नंबर और ये नंबर आपको मैच करना है। तो यहाँ मिस मैच हो रहा है, मतलब आप समझ जाओ जो व्हीकल है उसका कलर चेंज कराया गया है या रैपिंग कुछ कराई गई है। तो hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसे आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपको नहीं पता है कि RC क्या होती है तो काफ़ी सारे लोग होते हैं फ्रेंड जिसे नहीं पता होता है आखिर RC क्या होती है, registration certificate क्या होता है। कई बार कई नए नए लोग होते हैं जो कि टेक्निकल फील्ड में आते हैं, व्हीकल अगर परचेस करते हो तो उनको वो टाइम समझता ही नहीं है आखिर RC क्या होती है। नाम तो पता होता है RC registration certificate, but उन्हें ये नहीं पता होता है कि RC में मतलब क्या क्या चीज़ें हमें चेक करना है, किस तरह की RC होती है, यानी इन डिटेल पूरा RC के बारे में ये वीडियो होने वाला है, ताकि आप अगर स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरा वीडियो वॉच कर लेते हो तो मेरी गारंटी है कि आपको RC के बारे में एक एक चीज़ें अच्छे से समझ जाएंगी। जिसे नहीं भी आता है, ज़ीरो जिसे पता है वो भी हंड्रेड परसेंट सीख सकता है, ये मेरी गारंटी है। वीडियो के एंड तक आप पूरा सीख जाओगे RC क्या होती है, किस तरह से चेक किए जाते हैं RC को, मीन्स registration certificate को, और क्या क्या चीज़ें आपको चेक करना ज़रूरी है। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी आपकी RC होती है, जो भी आपकी व्हीकल होती है, फॉर एग्जांपल अगर पेट्रोल व्हीकल है तो वो उसकी वैलिडिटी हो जो होती है वो होती है पंद्रह साल, पंद्रह साल की उसकी वैलिडिटी होती है। और जो डीजल व्हीकल है उसकी वैलिडिटी होती है दस साल। यानी जब भी गाड़ी रजिस्टर्ड हुई है, RC के ऊपर नाम आया है, उसके बाद से जो पेट्रोल व्हीकल है वो पंद्रह साल और जो डीजल व्हीकल है वो दस साल। बट अगर ये ख़त्म हो जाए, पंद्रह साल भी ख़त्म हो जाए, दस साल भी ख़त्म हो जाए, तो आप पाँच साल के लिए और उसे एक्सटेंड कर सकते हो। ये चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दिया। बट अभी स्क्रैपिंग पॉलिसी आई है जिसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड किया हूँ, आप जाके देख सकते हो कि व्हीकल जो है वो पंद्रह साल से ऊपर आप नहीं चला सकते हो और वो स्क्रैपिंग में चली जाती है। तो वो वीडियो भी जाके आप चेकआउट कर सकते हो। तो अब फ्रेंड आपको बता दूं कि RC क्या होती है। सबसे पहले RC या फिर registration certificate, ये आप माइंड में रख लो। RC शॉर्ट फॉर्म है, registration certificate जो है वो फुल फॉर्म है। ये दोनों चीज़ में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है कि registration certificate क्या है और RC क्या है, ये दोनों एक ही चीज़ है। अब मेरे पास एक RC अवेलेबल है जो कि मेरी व्हीकल की है, वो मैं आपको शेयर करता हूँ और उसके थ्रू आपको बताता हूँ RC के ऊपर क्या-क्या चीज़ें मेंशन होती है, क्या डिटेल्स होती है, और अगर आप कोई गाड़ी परचेस करने जा रहे हो तो RC को किस तरह से चेक किया जाए, क्या-क्या चीज़ें आपको चेक करना ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर आपको इन डिटेल में समझाता हूँ और वीडियो एंड तक देखना। मैं बार-बार कह रहा हूँ कि स्किप मत करना, नहीं तो आपको RC के बारे में अगर आप सीखने आए हो तो आपको कुछ भी नहीं समझेगा। अगर आप फर्स्ट से लेके यानी स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखते हो तो मेरी गारंटी है आप RC के बारे में एक एक चीज़ें इन डिटेल सीख जाओगे। सो फ्रेंड चलिए मेरे पास एक आरसी है जिसके ऊपर से मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ और इन डिटेल आपको पूरा समझा देता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड देख सकते हो मेरे पास है आरसी, जो कि मेरी खुद की व्हीकल की, आप मेरा नाम देख सकते हो। कुछ कुछ पर्सनल डिटेल है जो कि मैंने यहाँ पे हाइड कर दिया हूँ, जो कि मैं पूरा आपको शेयर नहीं कर सकता हूँ, बट आपको एक एक चीज़ें इन डिटेल में समझाऊंगा आरसी किस तरह से आपको चेक करना है, क्या क्या चीज़ें आपको चेक करना है। अब आप देख सकते हो जैसे कि ये है आरसी, ये आपको मैं दिखा दूँ कि ये एक स्मार्ट कार्ड के फॉर्म में है, स्मार्ट कार्ड है। ये आरसी बुक भी आती है जो कि पहले चलती थी, अब रिसेंटली जो है नया वो कार्ड के फॉर्म में चलती है। अगर आपको बैक साइड में बताऊं तो बैक साइड में आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की आरसी है। यहाँ अभी इस नई आरसी में ऐसा है कि चिप लग के आती है और कुछ इस तरीके का बैक साइड इसका रहता है। अब सबसे पहले कभी भी आप व्हीकल लेने जाते हो तो ये आरसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चेक करना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या क्या चीज़ें सब बताता हूँ इस वीडियो में, एंड तक देखते रहना। सबसे पहली चीज़, जो भी व्हीकल आप परचेस कर रहे हो उसका जो नंबर प्लेट है उसका नंबर और ये नंबर आपको मैच करना है। क्या ये दोनों सेम है या इस पे अलग दिख रहा है और नंबर प्लेट अलग दिख रही है, ये सबसे पहले चेक करना है। ये जो है वो आपके व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर है कि आप जो भी व्हीकल परचेस कर रहे हो उसकी जो नंबर प्लेट पे नंबर है वो ये ही होना चाहिए। सबसे पहले आपको ये चेक करना है। दूसरी बात, यहाँ है रजिस्ट्रेशन ओनर, जो भी ओनर है जिससे भी आप गाड़ी ले रहे हो उसका नाम, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा नाम है, नीचे फादर्स नेम है। अब ये नाम से तो ऐसा कुछ नहीं है, नाम किसी का भी हो सकता है, ये तो आप एक तरह से चेक कर सकते हो, जो भी नाम है आप पूछ सकते हो, ओनर जो भी है उसका नाम होगा। सेकंड, यहाँ आप देख सकते हो ये है रजिस्ट्रेशन डेट जो कि है 17/9/2010। ये रजिस्ट्रेशन डेट जो है वो है आरसी की डेट, यानी जब भी व्हीकल मैन्युफैक्चर हुई है उसके बाद किस मंथ में, किस डेट को और किस ईयर में आरसी के ऊपर आरटीओ के अंदर रजिस्टर्ड हुई है, ये उसका नंबर है और उसका मतलब डेट, मंथ और ईयर है। तो ये भी आप चेक कर सकते हो कब हुआ है और कब का मॉडल है, 2010, ये आप देख सकते हो। चलो ये तो रजिस्ट्रेशन का ईयर है और मंथ है, आप व्हीकल की मैन्युफैक्चरिंग भी देख सकते हो, वो भी मैं आपको बताता हूँ। सेकंड चीज़ ये है कि यहाँ आपको दिया है कलर, जो भी आपकी व्हीकल है वो भी आपको मैच करना है, लाइक वाइट है, ब्लैक है, रेड है, तो ये आपको देखना है कि जो कलर दिख रहा है वो मैच हो रहा है या नहीं। लाइक यहाँ पे लिखा है ब्लैक कलर और जब आप व्हीकल देख रहे हो वो वाइट कलर की है, तो यहाँ मिसमैच हो रहा है, मतलब आप समझ जाओ जो व्हीकल है उसका कलर चेंज कराया गया है या रैपिंग कुछ कराई गई है। तो ये चीज़ आपको एक एक चीज़ें चेक करना है। दूसरा फ्यूल, यहाँ कुछ भी हो सकता है, मेरी जो व्हीकल है वो पेट्रोल है तो यहाँ पेट्रोल लिखा है, यहाँ कुछ भी हो सकता है, डीजल हो सकता है, सीएनजी हो सकता है, एलपीजी हो सकता है या फिर इलेक्ट्रिक भी हो सकता है, अभी जो लेटेस्ट में चल रहा है। तो ये आपको चेक करना है जो भी व्हीकल है यह लिखा है या नहीं, पेट्रोल हो तो पेट्रोल, डीजल या फिर आपका सीएनजी, कुछ भी हो सकता है यहाँ, तो ये आपको चेक करना है। यहाँ दो चीज़ भी हो सकती है, अगर पेट्रोल प्लस सीएनजी है तो यहाँ पेट्रोल और सीएनजी लिखा होगा, तो ये भी आपको चेक कर लेना है।
दूसरी, ये यहाँ आपका जो क्लास लिखा है तो ये इतना कोई ख़ास नहीं है। यहाँ आपके मैन्युफैक्चरर का नाम लिखा है, जो भी है General Motor India Private Limited, जो कि मेरी शेवरलेट स्पार्क है, तो उसका लिखा है आपके व्हीकल का जो भी है, मारुति, ह्युंडई, टोयोटा, तो यहाँ कुछ भी लिखा हो सकता है। दूसरी बात ये है चेसिस नंबर, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चेसिस नंबर। आपकी जो भी व्हीकल आप परचेस कर रहे हो कार, उसका चेसिस नंबर जहाँ भी हो, आप मैंने जो भी आपका ओनर है उससे आप आस्क करो कहाँ पे चेसिस नंबर प्रेजेंट है, और जो भी चेसिस नंबर है और जो आपके व्हीकल पे चेसिस नंबर है वो दोनों को आपको मैच करना है कि दोनों मैच हो रहे हैं, जो भी इस पे लिखा है और वही सेम आपके व्हीकल पे लिखा है या नहीं, ये दोनों चीज़ आपको चेक करना है। दोनों को आपको मतलब क्रॉस चेक करना है और मैच करना है। इंजन नंबर, इंजन नंबर थोड़ा मुश्किल है आपको देखना, बट ये भी नॉर्मल आप आरसी पे चेक कर सकते हो और देख सकते हो। दूसरा यहाँ आप देख सकते हो गाड़ी का मॉडल जो भी व्हीकल है, तो यहाँ नाम लिखा है, कौन सा है, एल एस है, बी एस फोर, तो ये सब चीज़ यहाँ आपको मेंशन दिखेंगी, ये भी आप चेक कर सकते हो। यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप ये जो देख रहे हो हाइपोथिकेटेड टू, इसे हाइपोथिकेशन भी कहा जाता है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर यहाँ हाइपोथिकेटेड के, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ लिखा है हाइपोथिकेटेड टू, और अगर इसके आगे कोई बैंक का नाम है या फिर कोई फाइनेंसर का नाम है, तो आप समझ जाओ कि आपकी जो वो भी व्हीकल आप परचेस कर रहे हो वो फाइनेंस करी हुई है और उसकी ईएमआई चल रही है अभी भी, या फिर अगर ख़त्म भी हो गई है तो इसे हटाया नहीं गया है। अगर एक बार फाइनेंस कंप्लीट हो जाता है तो यहाँ हाइपोथिकेशन जो है वो आपको आरटीओ में जाके हटाना पड़ता है, देन उसके बाद वो आपकी आरसी से हट जाता है। अगर नहीं हटा है तो आरसी ट्रांसफ़र भी नहीं हो सकता। अगर ये आपको दिख रहा है ईएमआई भी अगर जो भी फाइनेंस है वो कंप्लीट हो गया है तो आप ओनर से कहो कि ये जो हाइपोथिकेशन है उसे हटाए और उसके बाद जो भी है प्रोसेस आगे की हो सकती है। सेकंड, यहाँ मैन्युफैक्चरिंग डेट देख सकते हैं, जो भी आपकी व्हीकल है कब मैन्युफैक्चर हुई है। जैसे आप देख सकते हो 2010 है और आठवां मंथ है, और ऊपर में जैसे कि आपने देखे हो नौवें मंथ में जो मेरी व्हीकल है वो रजिस्टर्ड हुई है, यानी आठवें मंथ में व्हीकल बनी है और नौवें मंथ में जो व्हीकल है वो रजिस्टर्ड हो गई थी। तो ये दोनों आप देख सकते हो। यहाँ नीचे में कुछ चीज़ें हैं जो कि नॉर्मल एक तरह से व्हीकल का स्पेसिफिकेशन है, लाइक कितने सीटर है तो यहाँ फाइव लिखा है और ये कैपेसिटी लिखी है, और यहाँ टैक्स पेड अप टू, तो यहाँ L T T means life time tax, यानी वन टाइम टैक्स जो है वो पे करना पड़ता है और लाइफ टाइम वो होता है जब तक आपकी व्हीकल की एज है तब तक। यहाँ आप देख सकते हो कि रजिस्ट्रेशन 2010 की गाड़ी है और कब तक इसका रजिस्ट्रेशन रहेगा, तो आप देख सकते हो ये रहेगा 2025 तक। 2025 तक जो गाड़ी है 2010 मॉडल की वो 2025 तक वैलिड है, उसके बाद पाँच साल के लिए एक्सटेंड हो सकता है अगर आप कराना चाहे तो। यहाँ कुछ एड्रेस है जो कि आप देख सकते हो, और यहाँ अथॉरिटी का नाम है जो भी आरटीओ का है, जहाँ भी जो भी आरटीओ है उसका यहाँ नाम है और यहाँ अथॉरिटी का सिग्नेचर है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ देखने की ये है कि यहाँ आप देख सकते हो नंबर ऑफ सिलेंडर, कि कितने सिलेंडर गाड़ी है। तीन भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ये चेक कर सकते हो आप कितने सिलेंडर इंजन है। और इंपॉर्टेंट चीज़ जो देखने की वो है ओनर सीरियल नंबर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि व्हीकल जो है वो फर्स्ट हैंड है, सेकेंड हैंड है या थर्ड हैंड है, यानी फर्स्ट ओनर या सेकेंड ओनर या थर्ड ओनर है, या इससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो ये चीज़ आपको सबसे पहले चेक करना है। मेरी जो व्हीकल है वो मैं इसका थर्ड ओनर हूँ, तो यहाँ जीरो थ्री लिखा हुआ है। आपकी जो व्हीकल है कुछ भी हो सकता है, फर्स्ट ओनर है तो जीरो वन लिखा होगा, सेकेंड ओनर है तो टू लिखा होगा, पांचवा ओनर है तो फाइव लिखा होगा, दसवां ओनर है तो दस लिखा होगा। जितना भी ओनर है, जितनों के पास गाड़ी गई है उसका ये नंबर है। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको जो भी व्हीकल आप ले रहे हो वो कौन से ओनर की सीरियल नंबर वाली आप ले रहे हो। फर्स्ट ओनर है तो काफ़ी अच्छा है, सेकेंड थर्ड भी आप उसके लिए भी जा सकते हो। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि आपको आरसी पे चेक करना है। यहाँ कुछ व्हीकल की थोड़ी बहुत स्पेसिफिकेशन है जो कि आप देख सकते हो। व्हील बेस लिखा है, क्यूबिक कैपेसिटी 1000 सीसी का इंजन है, तो यहाँ आप देख सकते हो 1000 लिखा हुआ है। जैसे आप यहाँ देख सकते हो ये 1000 आपको देख लिखा हुआ दिख रहा है क्योंकि 1000 सीसी का यहाँ इंजन है। ऊपर में व्हीकल का वेट है। तो ये एक स्पेसिफिकेशन है जो कि आप व्हीकल की है जो देख सकते हो। बट इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक और सीरियल नंबर ये सब है, जो कि आपको जब भी व्हीकल आप परचेस करते हो तो आपको चेक करना ज़रूरी है और डेफिनेटली आपको चेक करना ही है, उसके बिना आप कोई भी व्हीकल परचेस नहीं कर सकते हो। और हाइपोथिकेशन भी आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चेक करना, क्योंकि अगर हाइपोथिकेशन आरसी के ऊपर प्रेजेंट है अभी भी तो आगे में प्रॉब्लम होती है। और कोई भी व्हीकल बिना हाइपोथिकेशन के हटने के बाद अगर हाइपोथिकेशन है तो कोई भी व्हीकल आगे ट्रांसफ़र नहीं हो सकती जब तक ये हटे ना। एक बार हट जाता है तो आप दूसरों के नाम पे ट्रांसफ़र कर सकते हो, अदरवाइज नहीं। तो यही है आपकी आरसी जो कि आपको चेक करना है और आपको इन डिटेल आरसी के बारे में एक एक चीज़ें अच्छे से समझ गई होंगी। जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि ज़ीरो से लेके हंड्रेड परसेंट तक मैं आपको सिखाऊंगा आरसी क्या होती है और आपको समझ भी गया होगा। सो फ्रेंड, जैसे कि आपने देखा मैंने आपको इन डिटेल समझा दिया आखिर आरसी क्या होती है, registration certificate kya hota hai और क्या क्या चीज़ें आपको चेक करना है जब भी आप ओनर से व्हीकल परचेस करते हो तो आरसी के ऊपर आपको क्या क्या चीज़ें देखना है, क्या सही क्या गलत, सब चीज़ें मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बता दिया और आशा करता हूँ आपको समझ भी गया होगा इन डिटेल। जैसे कि मैंने कहा था अगर आप ये वीडियो अगर आपने पूरा फुल वॉच किए होंगे तो गारंटी है आपको समझ गया होगा आरसी क्या होती है। ईजी लैंग्वेज में समझाया हूँ मैंने और आपको समझ भी गया होगा। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।